हेलो, कैसे हो आप सभी? Welcome back to my new blog. और ये ऑपरेशन जिस दिन दादी का हुआ था उसके अगले दिन का है, जब दादी को लेके हॉस्पिटल से घर आई थी तो। और घर आने के बाद ना देखा कि कपड़े बहुत सारे हो गए थे धुलने के लिए, और जो हम लोग बेडशीट और ओढ़ने के लिए जो ले के गए थे ना, उसको भी धुलना पड़ा, क्योंकि गवाही नहीं देता है कि हॉस्पिटल से चीज़ें ले आओ फिर साफ़ ना करो उसको, वैसे ही यूज़ करने लगो तो। आ, सारा कंबल जो था, एक जो दरी है इसको ले गए थे, एक चादर ले गए थे, और आ, अपना कपड़ा था सारा कुछ, ये सब धुलना था। तो धुलने सबसे पहले बैठ गई थी दादी को आ, दवा दे के और थोड़ा सा उनको दूध रोटी दे के खिला पिला के, और घर का साफ़ सफाई झाड़ू पोछा सब करके, क्योंकि घर छोड़ के गई थी और पता ही है मम्मी नहीं रहती हैं घर पे, मैं अकेले हूँ तो फिर सारा कुछ खुद ही देखना होता है। तो घर पे पहले साफ़ सफाई करी, उसके बाद से फिर जाके तब कपड़े धुली और सारा काम करी। और इसके बाद से मैंने उस दिन कुछ भी नहीं किया, क्योंकि इतना ज़्यादा थकान हो गया था ना, मेरा पैर और कमर लग रहा था टूट जाएगा, इतना ज़्यादा दर्द हो रहा था। फिर नेक्स्ट डे मैंने थोड़ा सा शूट किया। ये तीन दिन की वीडियो है, थोड़ी थोड़ी मैंने रिकॉर्ड करी है और ख़ुद को पहले रिलैक्स दे रही थी, क्योंकि खुद अगर माइंड फ्रेश होता है, थकान होगा तो माइंड कभी भी फ्रेश नहीं होगा। जब थकान थोड़ा कम होगा और हम रिलैक्स फील करेंगे तभी चीज़ें बेटर कर सकते हैं, हमारे जहाँ तक समझ है। तो मैंने तीन दिन थोड़ी थोड़ी वीडियो रिकॉर्ड करी है और उसको एक ब्लॉग में कन्वर्ट किया है। तो ये फटाफट से सब्जी कट कर रही थी मैं भिंडी की, नेक्स्ट डे मॉर्निंग का ये है वीडियो। और नहा लिया था मैंने सुबह ही, तो नहा के फिर से सब्जी कट की न, और ऐसा ना थकान जब रहता है ना तो फेस पे एकदम से दिख जाता है। अभी मेरा फेस देखो कैसा लग रहा है, मुझे खुद का पे फेस ही अच्छा नहीं लग रहा है, क्योंकि इतना ज़्यादा थकान रह रहा है अभी और स्वेलिंग जैसे लग रहा है फेस पे। और अभी ना अभी के टाइम में मेरा वेट थोड़ा बढ़ा हुआ है, मतलब कि वज़न मेरा आई थिंक कि दो के जी तक बढ़ा हुआ है। तो दस पंद्रह बीस दिन से ही कुछ ऐसा है माहौल, तो थोड़ी आ, काम का प्रेशर है और थकान भी है तो दिख रहा है। और जितने भी पुराने कपड़े हैं ना घर के, मैं सारे पहन के अभी इस टाइम सधा रही हूँ, क्योंकि ये टाइम घर पे खेती बाड़ी का भी काम होता है, तो फिर ये चीज़ें नए कपड़े मुझे लेने हैं गर्मियों वाले, बट मैं अभी नहीं परचेज़ कर रही हूँ, क्योंकि अभी ये सब काम सारा निपटा लूँ ना तो फिर मैं नए कपड़े परचेज़ करूँगी। और यहाँ गेहूँ कट के आ गया था, तो इसको हम इधर ही गिरवा दिए थे वो सारे में ही। देन इसके बाद से फिर जाके तब हम इसको अंदर डालेंगे। और भाई और मैं लग गए थे काम पे, पवन जी और मैं, और हालत एकदम ना मतलब ख़राब ही हो गई है, क्या बोलूँ मैं। और पवन जी मैं दोनों लोग मिल के काम कर लिए थे। छोटा है बट बहुत काम करता है, अपने उम्र के अकॉर्डिंग बहुत ज़्यादा काम करता है। फिर मैं बड़ी हूँ तो फिर मुझे तो करना ही है जब मम्मी घर पे नहीं है तो।
और दादी का आँख का ऑपरेशन हुआ, ऐसे टाइम में ऑपरेशन हुआ ना, इस टाइम जब से ऑपरेशन करा के हम लोग घर पे आना, रोज़ कोई ना को, कोई काम। अभी तो बीच में मैंने ब्लॉगिंग नहीं करी तीन चार दिन रेगुलर, लेकिन सरसों की पिटाई, फिर सरसों रखना, फिर एक गेहूँ की कटाई, गेहूँ रखना। तो गेहूँ के लिए ना जो पहले कंटेनर है उसमें धान रखा हुआ था तो उसको मैंने खाली किया और उसको ना मैं इकट्ठे चावल कुटा के एक दो क्विंटल चावल होता है जो, उसको मैं स्टोर कर देती हूँ। छो, छोटे वाले एक क्विंटल का एक कंटेनर है उसमें। तो धान निकाल के फिर उसकी साफ़ सफाई करी। एक दो दिनों में सब मैंने काम निपटाया है। देन इसके बाद से जब वो बड़ा वाला कंटेनर खाली हो गया तो उसमें गेहूँ सारा डाल रहे हैं। अभी ये इस वाले गांव का एक खेत का है क्योंकि यहाँ पे भी कई सारे खेत हैं। देन उसके बाद उस वाले गांव का तो अनाज यहाँ नहीं आता क्योंकि वहाँ पर्याप्त जगह, यहाँ घर छोटा है तो यहाँ कम जगह है तो थोड़े जो अनाज होते हैं यहीं रह जाते हैं। देन उस वाले गांव के जो जितने भी अनाज होते हैं ना, गेहूँ धान, वो सारा वहीं पे ही स्टोर होके रखा जाता है। और पवन जी और मैं यहाँ पे आ, कुछ बातें कर रहे थे वीडियोस को ही लेके, क्योंकि पवन जी ना बोल रहा था कि तुमको आलस ज़्यादा लग रहा है तो तुम अब वीडियो मत बनाओ, तुम्हारे मन का नहीं है, तुम थक जा रही हो, क्यों ब्लॉग नहीं डाल रही हो। फिर मैंने बोला कि थोड़ा सा ना खुद को रिलैक्स दे रही हूँ, क्योंकि जब मेरा मूड फ्रेश नहीं होता ना तो मैं ब्लॉगिंग नहीं करती हूँ। मैं, मुझे बिल्कुल भी वीडियो बनाना अच्छा नहीं लगता है। जब मूड फ्रेश होता है तब भी मैं वीडियोस बनाती हूँ, बेमन का मैं काम नहीं करती हूँ। मेरे अंदर ये एक चीज़ है, अब ये अच्छा है कि बुरा है नहीं पता, बट मैं बिना मन का ना ऐसे कैमरा नहीं उठा लेती हूँ। जब मन हुआ तब, जब थोड़ा अच्छा फील होता है, जब मन होता है कि हाँ ब्लॉगिंग करें, क्योंकि चीज़ें अगर दिल से होती हैं ना तो काफ़ी अच्छी लगती हैं। फिर ऐसे फॉर्मेलिटी करना है तो कोई मतलब नहीं बनता है। यहाँ मैं इतने इतने भर के दे रही थी क्योंकि बड़े वाले कंटेनर में डालना था, फिर वज़न भाई ज़्यादा उठाता फिर दिक्कत हो जाता है, क्योंकि थोड़ा सा तो है नहीं, बहुत ज़्यादा था। आई थिंक कि चार साढ़े चार क्विंटल पूरा गेहूँ था, इसको रखना था तो इसमें टाइम बहुत लगा, क्योंकि पाँच बजे से हम लोगों ने साढ़े पाँच से काम शाम को स्टार्ट किया था और आठ बजे रात तक मैंने रखा, पूरा घर का धुलाई किया, क्योंकि इतना ज़्यादा ना गर्दा धूल इसमें से निकलता है कि पूछना नहीं है, क्योंकि खेत से डायरेक्ट कट के आया और जो बटाईदार बोते हैं लोग और उनके वहाँ से नाप के जितना हमारा हिस्सा आधा था उतना हमको मिला। तो फिर इतना डस्टिंग हो गया था पूरे घर में, पूरा बेड बिस्तर कपड़े सब कुछ साफ़ करके मैंने घर और धुला, पूरा धुल के फिर रात में खाना पीना बनाया। एकदम से थक गई थी मैं। फिर इसके बाद भी कुछ भी मैंने शेयर नहीं किया क्योंकि फ़ोन भी मेरा डिस्चार्ज था और अभी दो तीन दिन गैप दी थी ना ब्लॉगिंग में, तो जब हम चीज़ों को छोड़ते हैं तो फिर जब स्टार्ट करना रहता है तो थोड़ा आलस लगता है, सोचते हैं चलो आज नहीं कल से स्टार्ट करेंगे।
तो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा दे रही थी भर की, इसको बहुत टाइम लगा करने में, लेकिन मैं पूरा तो शूट नहीं कर सकती। मैंने बस जस्ट पाँच मिनट की ही वीडियो बनाई हुई थी कि दो तीन क्लिप जो पहले की है उसको ऐड करके मैं एक ब्लॉग तैयार कर दूँ। तो यहाँ पे ना कैमरे में मैं नहीं देख रही, यहाँ कोई दरवाजे पे आके खड़ा हुआ था, उसको देख के और मैं बातें भी कर रही थी, फिर अपना काम भी निपटा रही थी, क्योंकि इसको हटाना बहुत ही ज़रूरी था, क्योंकि ये उसारे में था और अंदर जाने का एकमात्र यही रास्ता है, इधर से ही जाना आना है। और शाम का टाइम था तो हमने सोचा थोड़ा ठंडा वाला टाइम आएगा, क्योंकि धूप इतनी तेज़ हो रही है ना इस टाइम में हालत ख़राब हो जा रहा है। तो शाम का था तो ये हुआ कि रात में अगर डेहरी में या फिर बड़े वाले कंटेनर में, उसको डेहरी बोलते हैं गांव की भाषा में, पड़ जाएगा तो फिर रात में नहा धो लेगा आदमी, अपना काम फिनिश करके आराम से सोएगा। फिर अगर वो चीज़ें छोड़ देते सुबह करते तो पूरा दिन ख़राब जाता, तो इसके नाते रात में ही काम लग गया था। देन उसके बाद बना लिया चाय, और यहाँ दूध आया था, इसको गर्म करना था। चाय मैं तो पीती नहीं हूँ, बट चाय बनाया था कि थोड़ा सा मूड फ्रेश हो जाए, बहुत गर्दा गर्दा हो गया था। देन इसके बाद से नेक्स्ट डे मॉर्निंग में मैंने नहा के दाल चावल सब्ज़ी बना लिया। उसके बाद से सेक रही हूँ मैं रोटियाँ, और रोटियाँ मैं लास्ट में सेकती हूँ जब खाना होता है तभी। फास्ट फॉरवर्ड मैंने कर दिया है। और अभी फेस पे देखिए ना मेरे स्वेलिंग इतना ज़्यादा रह रहा है, पता नहीं क्यों, हरासमेंट से, काम धाम से क्यों, और ख़ुद पे भी ना फोकस नहीं कर पा रही हूँ, ध्यान नहीं दे रही हूँ, तो इसके नाते थोड़ा सा फेस बहुत ही डलने सा हो गया है। और यहाँ पे टमाटर वाली दाल मैंने बनाई थी जो कि मेरे बाबा को बहुत पसंद है। आलू भिंडी की सब्जी, सैलड, रोटी। रोटियाँ गैस पे बनाई थी बहुत जल्दी जल्दी में, थोड़ा सा ब्राउन हो गया। तो ऐसी ही कुछ वीडियो है, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें। Bye, take care.